हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे हम लोग राउंडिंग मेथड का यूज करते हैं। पिछले वीडियो में आपने सीखा था कि हम किसी भी कस्टमर से डिलीवरी चार्जेस को यदि लेना है तो किस प्रकार से लेते हैं। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वह वीडियो देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं वाउचर्स में, जहां पे हमको राउंडिंग मेथड का यूज़ करना है और वो भी हम लोग जब किसी भी प्रोडक्ट को सेल करते हैं उस वक्त राउंडिंग मेथड का यूज किस प्रकार करेंगे और या कैसे काम करता है इसके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कोई रेफरेंस नंबर दे देते हैं। उसके बाद में हमने जो यहाँ पे एक पार्टी बनाया है उस पार्टी को ले लेते हैं। जो भी बेसिक डिटेल है इसको हम लोग यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद में जो लेजर है मेरा वो सेल का लेजर है। अब यहाँ पे हम जो भी आइटम लेंगे, ये जो भी मैंने यहाँ पे आइटम सारा सब कुछ देख रहे हैं आप बनाया है, ये पिछले वीडियोस में मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि किस प्रकार से हमको आइटम वगैरह क्रिएट करना है। तो वह वीडियो नहीं देखा है तो आपको वह वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, साथ में उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के प्रॉपर वॉच कर सकते हैं। तो हम यहां से कीबोर्ड जैसे लेते हैं और इसको मानते हैं कि टेन पीस ले रहे हैं और इसका रेट जो हम लोग रखते हैं, जैसे ये दो सौ रुपया बता रहा है, तो हम यहाँ पे दो सौ रुपया इंटू इसको हम लोग कर देते हैं पंद्रह पैसा। जब हमने इसको पंद्रह पैसा कर दिया तो अभी जो इसका टोटल अमाउंट आ रहा है वो आ रहा है दो हज़ार एक रुपया पचास पैसा। ऐसे ही सिचुएशन में जब भी डेसिमल वैल्यू आ जाता है तब हम लोग राउंडिंग मेथड का यूज करते हैं। देखिए ये काम कैसे करता है। इसी प्रकार से यदि मान के चलिए हम और एक कोई प्रोडक्ट ले लेते हैं जिस पर भी हमको राउंडिंग मेथड यूज़ करना है, जैसे इसका अमाउंट है हंड्रेड रुपीज़ डॉट फिफ्टी एट पैसा, ठीक है, तो ये भी हो गया दो सौ एक पॉइंट सोलह रुपया के सोलह पैसा के करीब करीब। अब देखिए इन दोनों का जो पॉइंट वैल्यू बन रहा है वो पूरा हो रहा है दो हज़ार दो सौ दो रुपया डॉट सिक्सटी सिक्स पैसा हो रहा है। अब देखिए जब हम यहाँ पे राउंडिंग मेथड यूज़ करेंगे, देखिए यहाँ पे हम जैसे ही क्रिएट किए हुए शायद हमने एक राउंड राउंड ऑफ के नाम से, इसको हम आपको दिखा देते हैं। देखिए जब आप क्रिएट करने के लिए ऑल्ट सी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है नेम जो भी आप देना चाहते हैं राउंडिंग ऑफ। उसके बाद में इसको रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंस में। जैसे आप इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रखेंगे उसके बाद आपको मिलेगा type of ledger. Type of ledger में आपको इसको नीचे सेलेक्ट कर लेना है इनवॉइस राउंडिंग। उसके बाद जब आप नीचे आएंगे एंटर करके तो यहाँ पे आपको तीन तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको चुनना है नॉर्मल राउंडिंग। उसके बाद में राउंडिंग लिमिट जो रखना है वो एक रुपये के करीब करीब हमने रखा है तो एक रुपया हम दे देंगे। उसके बाद में सिंपली इसको एक्सेप्ट कर देंगे। जैसे हम इसको एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑटोमेटिक क्या हुआ कि जीरो पॉइंट थर्टी फोर पैसा जो कि इस कस्टमर पे ऐड हो गया, यानी कि ये प्लस कर दिया है डेसिमल पर। ये काम कैसे करता है, जैसे कि एक रुपया में आपको पता ही होगा कि सौ पैसा मिल करके एक रुपया बनता है। तो यदि एक पैसा से पचास पैसा के बीच का यदि यहाँ पे टोटल में यदि आता है तो ये क्या करेगा, उस अमाउंट को ये माइनस कर देगा। लेकिन यदि पचास पैसा से ज़्यादा यदि यहाँ पे कोई भी अमाउंट यदि आएगा तो ये क्या करेगा, जो बाकी बच जाता है ये उसको उसमें प्लस कर देगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो हज़ार दो सौ दो रुपया है, लेकिन 66 पैसा में क्या किया, ये 34 पैसा को प्लस करके दो हज़ार दो सौ तीन रुपया कर दिया। इसी प्रकार से यदि चलिए हम आपको एक करके दिखा देते हैं, इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और यहाँ पे भी हम एक रेफरेंस नंबर दे देते हैं और इसी पार्टी को ले लेते हैं, सेल का लेजर लेते हैं, एक पे हम आपको जैसे करके दिखाते हैं। जैसे ये कीबोर्ड लिया, ये है दो पीस का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसका अमाउंट तो कम आया, यानी कि चार सौ डॉट तीस पैसा के करीब आया है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेगा, यदि हम इस पर राउंडिंग मेथड यूज़ करते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या किया कि माइनस कर दिया तीस पैसा को। यदि पचास पैसा से कम वैल्यू रहेगा तो उसको ये क्या करेगा, माइनस कर देगा। तो ये क्या होगा कि आपको अमाउंट लेन देन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे भी हम लोग ये पैसे वाला वैल्यू को माइनस कर देते हैं ताकि डिस्टर्बेंस ना हो, तो इसीलिए आप इसका यूज़ कीजिएगा तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप राउंडिंग मेथड का यूज कर सकते हैं। आप इसका Tally Prime पर भी यूज़ कर सकते हैं और टैली आरपी नाइन में भी यूज कर सकते हैं। तो इस राउंडिंग मेथड के बारे में आपने जो भी जाना है वो आपको समझ में आया कि नहीं, हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर के आएँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा।